संजू फिल्म के सभी किरदारों ने उन्दा काम किया है और उनमें से एक है विकी कौशल जिनके कारेक्टर की सभी लोगों ने तारीफ की फिल्म में विकी ने संजे दद के खास दोस परेश गिलानी का किरदार निभाया वेल संजू रिलीज हुई और बॉक्स ओफिस पर ताबर तोड कमाई करने लगी रिलीज के दो हफते बाद असली कम ली यानि की परेश ने लिखा संजे दद को एक एमोशनल लेटर जिसे पढ़कर संजे दद भी हुए भावक संजे दद के रियाक्शन से पहले देखते हैं परेश ने अपने इस ओपन लेटर में क्या लिखा मैं उन सालों के लिए रोना चाहता था जो हमने खो दिये जिन्दगी के उतार चड़ाओं में एक दूसरे के साथ खड़े रहे और जब अपनों को खो दिया था वो बलतिया जिन्हें हम सही नहीं कर सकते उस ताकत के लिए जो हम एक दूसरे से मिली उसके लिए मेरोना चाहता हूँ अब जब कि पूरी दुनिया हमारी और उस इंसान की कहानी जान गई है जिसने मुझे अपनी जिन्दगी का हिस्सा बनाया और जिसने मुझे गिनने के बाद उठना सिखाया मैं ये बता नहीं सकता कि कितने जजबातों से मैं इस वक गुजर रहा हूँ हम मेंसे कितने लोग ये सच्चाई के साथ कह सकते हैं कि हमारे पास ऐसे दोस्त है जुनासिव हमारे हर अच्छे बुरे में साथ खड़े हो बलकि भाई संग्रक्षत बढ़कर हमारी आत्मा हो संजू दोस्ती की समर्पित फिल्म है जिसमें उठना, गिरना, गल्तिया करना और सीखना, बुराईया, कमिया और वो सब कुछ है जो दोस्ती की जान होती है ये जीवन की सभी पहलों को समेट ती जीने के जज़वे को दिखाती फिल्म है परेश ने संजेदत को उन्हें दोस्त बनाने के लिए शुक्रिया अदा किया परेश ने लिखा संजू मेरे जीवन का हिस्सा बनने के लिए शुक्रिया शुक्रिया इस बात के लिए कि हम एक दूसरे को सम्हालते रहे अपनी जीवन यात्रा में मुझे शामिल करने और ये सिखाने के लिए कि कैसे विपरित परिस्थितियों में खुद को सम्हाला जाए तुम हमेशा मेरे दोस रहे हो और रहोगे एक भाई की तरह जिसकी चाहर सभी को होती है ऐसे ही धारते रहो टाइगर वेल दिल को छू देने वाले इस लेटर पर संजेदध भी होई एमोशनल ट्विटर पर लिखा आपको बता दे की पारेश इतने सालों तक सोचल मेरे से दूर रहे लेकिन साथ जुलाइ को इस लेटर के साथ उन्होंने सोचल मेरे जोइन किया पारेश ने अपने ट्वीट में लिखा इस बीन अपने ट्वीट मेरे लिखा आपके क्या रेक्शन है इनकी दोस्ती पर गलाँ मेरे ट्यूबा इस लेकिन सालों इतने सालों मेरे लिखा पारेश ज़ीट मेरे लिखीным है ज suis क्डेसराय इतने सालों